Hello everyone, welcome on study with Yashika. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइज, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं KVS PRT के दिसंबर में जो एग्ज़ाम हुआ था MATHS के क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम जो है REASONING के क्वेश्चंस को डिस्कस कर चुके हैं, PRT के भी क्वेश्चंस को हमने डिस्कस किया है, TGT और PGT तीनों एग्जाम्स के हमने REASONING के क्वेश्चंस को कवर कर लिया है, तो वो वीडियोस आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे KVS के PRT के MATHS के क्वेश्चंस को, ठीक है। हाफ क्वेश्चंस इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और बाकी के क्वेश्चंस को हम नेक्स्ट पार्ट में कवर कर लेंगे। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियोज़ आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियोज़ को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ओके गाइज, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। If 20% of 50% of x, क्या लिखा हुआ है यहाँ, 20% of 50% of x, ठीक है, यहाँ पर इनके साथ परसेंटेज है, या फिर आप लिख लीजिए परसेंट हटा के यहाँ पर बाय में 100 लिख सकते हैं आप, ठीक है। यहाँ 100 लिख लिया हमने। इसके बाद क्या गिवन है, if 20% of 50% of x is twice the value of is, यानी कि इक्वल है twice the value of 50% of 25% of y, ये हो गया ट्वाइस। उसके बाद 50% के लिए हमने ये लिख लिया 50 बाई हंड्रेड। उसके बाद क्या लिखा है, 25% के लिए 25 बाई हंड्रेड ऑफ वाई, यहाँ आ गया वाई, ठीक है। उसके बाद देखें क्या बोला गया है, then x is what percent more और लेस देन वाई। तो हमें बताना है कि एक्स कितने परसेंट ज़्यादा है या कम है वाई से। तो चलिए पहले हम इस इक्वेशन को, जो ये हमारी इक्वेशन बन गई है, इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। इसको देखिए ध्यान से। तो यहाँ पर देखिए 50 से 50 बाई हंड्रेड से 50 बाई हंड्रेड कट हो चुका है, ठीक है। उसके बाद ये इस 100 से ये वाला 100 कट हो गया, ओके। उसके बाद अगर हम देखें यहाँ पर 2 है, 2 से यहाँ पर कट हो गया क्या आ जाएगा 10, और उसके बाद 5 से कट कर लीजिए, 5 टू जे टेन और 5 फाइव जे कितना हो गया 25। तो यहाँ से क्या बच गया टू एक्स और इधर से क्या बच गया फाइव वाई। तो हमारे पास क्या मिल गया यहाँ से two x is equal to five y हमें मिल चुका है। इसके बाद क्या करेंगे, रेशियो में लेने के लिए एक्स बाय वाई कितना हो जाएगा फाइव अपॉन टू हो जाएगा। यहाँ टू मल्टीप्लाई में था तो नीचे जाके क्या हो जाएगा डिवाइड में हो जाएगा इक्वल टू के साइड जाके। अब देखिए एक्स की वैल्यू फाइव और वाई की वैल्यू टू, ठीक है, एक्स की वैल्यू फाइव वाई की वैल्यू टू, तो एक्स कितना ज़्यादा है वाई से, कितना ज़्यादा है बताइए, थ्री ज़्यादा है टू से, एक्स फाइव है ना वाई टू है, तो एक्स तीन ज़्यादा है दो से। परसेंटेज निकालने के लिए क्या करेंगे मल्टीप्लाई हंड्रेड करेंगे, तो ये कट करेंगे तो फिफ्टी, थ्री की मल्टीप्लाई फिफ्टी से करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा वन फिफ्टी। तो इस तरह से वन फिफ्टी हमारा क्या आ जाएगा राइट आंसर। और वो क्या बोला था मैंने आपको, तीन एक्स जो है तीन ज़्यादा है वाई से, तो लेस वाले ऑप्शन तो वैसे ही कट हो गए, तो मोर आएगा वन फिफ्टी परसेंट मोर हमारा राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ओके।
तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके सामने है। देखिए इस क्वेश्चन को, if certain sum is distributed among A B C and D in the ratio three ratio four ratio eight ratio six respectively, if the share of C is two eight two zero more than that of B, then what is the sum of share of A and D, ये हमें बताना है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर चेक करें क्या मिल जाएगा हमें, देखिए ए बी सी और डी का रेशियो दे रखा है। उसके बाद बोला गया है सी का शेयर जो है बी के शेयर से टू एट टू ज़ीरो ज़्यादा है। तो अगर हम यहाँ पहले देखिए कितना हमें गिवन है, ए बी सी डी, तो यहाँ पर चेक कीजिए कितना गिवन है, थ्री फोर एट और सिक्स, इस तरह से गिवन है रेशियो में। उसके बाद देखिए बी और सी में ज़्यादा बताया ना, if the share of C is two eight two zero more than that of B, तो सी का कितना है एट, बी का कितना है फोर, तो यहाँ से कितना ज़्यादा है, फोर ज़्यादा है, लेकिन हमें दे कितना रखे है क्वेश्चन में, कितना ज़्यादा दे रखे है, two eight two zero, two eight two zero यहाँ पर हमें ज़्यादा दे रखा है, ठीक है। उसके बाद बोला गया है more than that of B, then what is the sum of the share of A and D, और हमें निकालना है ए प्लस डी के शेयर का सम निकालना है, यानी कि ए और डी के शेयर का सम निकालना है। यहाँ से फोर की वैल्यू हमें मिल चुकी है टू एट टू ज़ीरो, तो वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन की वैल्यू आ जाएगी, इसको कट करेंगे तो हम बताइए कितनी वैल्यू मिलेगी, सेवन जीरो फाइव, वन की वैल्यू आ जाएगी सेवन जीरो फाइव। और हमें निकालना किसका, ए और डी का, ए और डी का देखिए थ्री और सिक्स, थ्री और सिक्स का सम करेंगे तो कितना आ गया नाइन, और वन की वैल्यू कितनी है सेवन जीरो फाइव, तो नाइन की वैल्यू निकालने के लिए नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे सेवन जीरो फाइव को, तो कीजिए नाइन से मल्टीप्लाई जब हम करेंगे सेवन जीरो फाइव को तो कितना मिल जाएगा हमें, इस तरह से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर मिल जाएगा फाइव फोर, फिर नाइन की मल्टीप्लाई सेवन से सिक्स थ्री, तो सिक्स थ्री फोर फाइव हमारा यानी कि ऑप्शन नंबर फोर हमारा यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो कैसे किया इस क्वेश्चन को मैं आपको दोबारा बताती हूँ। सी जो है ज़्यादा था किससे, बी से, और यहाँ क्वेश्चन के अंदर सी और बी की वैल्यू कितनी थी, सी और बी की वैल्यू फोर रेशो एट थी ना, तो यहाँ से कितना ज़्यादा था, फोर ज़्यादा था, तो फोर की वैल्यू क्वेश्चन में जितनी हमें ज़्यादा बोली गई है उसके इक्वल रख दी, तो वहाँ से वन की वैल्यू निकाल ली। तो उसके बाद क्या किया, ए और डी का कितना हो गया सम नाइन, तो नाइन की मल्टीप्लाई सेवन जीरो फाइव से हमने करवा दी, ठीक है। I hope आप सभी को क्लियर हो गया होगा। कमेंट करके साथ साथ आप सॉल्व करेंगे और क्वेश्चन बताते रहेंगे जब आप वीडियो को देखें। वीडियो को आप देख रहे हैं, ठीक है, तो साथ साथ कमेंट करके क्वेश्चन को आंसर आप जो है कमेंट में देंगे। तो चलिए आगे देखिए। The length, breadth and height of a cuboid are in the ratio one ratio two ratio three. If the total surface area is eleven hundred centimetre square then its volume in centimetre cube is, ठीक है, तो हमें वॉल्यूम बतानी है यहाँ। तो देखिए हमें हमारे पास यहाँ पर क्या गिवन है, लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट में जो रेशियो गिवन है, लेंथ का, ब्रेड्थ का और हाइट का रेशियो कितना गिवन है, one ratio two ratio three given है, ठीक है। उसके बाद टोटल सरफेस एरिया में इलेवन हंड्रेड स्क्वायर दिया है और हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है टोटल सरफेस एरिया, क्यूबॉइड के टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला होता है two into L B plus B H plus H L, ठीक है, ये फॉर्मूला रहता है। और ये किसकी इक्वल गिवन है हमें, इलेवन हंड्रेड के, इलेवन हंड्रेड स्क्वायर, ठीक है। तो उसके बाद हम करेंगे two into L into B करेंगे, एल कितना है वन, बी कितना है टू, तो वन इंटू टू कितना आ जाएगा two plus B H, B कितना है टू और एच कितना है थ्री, इनकी मल्टीप्लाई से सिक्स आ जाएगा। एच एल करेंगे, एच थ्री है और एल वन है, इनकी मल्टीप्लाई से थ्री आ गया, ठीक है। तो इसको ये जो, जो है हमारा क्या चल रहा है, यूनिट्स के अंदर चल रहा है, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं एरिया लेके चल रहे हैं, तो यूनिट स्क्वायर के अंदर चल रही है, या फिर आप एक्स मान लीजिए यूनिट ना लिखें तो, और स्क्वायर के अंदर हमारा आंसर आएगा। और ये किसकी इक्वल गिवन है हमें, इलेवन हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर के इक्वल। तो इसको सॉल्व कर लीजिए, सिक्स और थ्री नाइन हो गया, नाइन और टू कितना हो जाएगा इलेवन, इलेवन की मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी टू, तो ट्वेंटी टू यूनिट का स्क्वायर किसके इक्वल है इलेवन हंड्रेड के। क्या आ गया यहाँ से हमारा ट्वेंटी टू यूनिट्स का स्क्वायर, यूनिट का स्क्वायर लिख लो या फिर एक्स का स्क्वायर लिख लो, हमारा किसके इक्वल है इलेवन हंड्रेड के इक्वल है। अब ये किस पे कट हो रहा है, इलेवन पे कट हो जाएगा, इलेवन को इससे किया, यहाँ टू आ गया, तो टू को हंड्रेड से कट करेंगे फिफ्टी आ गया। तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास यहाँ पर क्या आ चुकी है, एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ गई हमारे पास फिफ्टी। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्स की वैल्यू हमारे पास यहाँ से हो जाएगी square root of fifty, square root of fifty x की वैल्यू होगी, और इसको स्क्वायर रूट को ओपन करेंगे तो क्या वैल्यू आ जाएगी five root two, five root two आ गई। उसके बाद हमें निकालनी क्या है वॉल्यूम, तो ये तो एक्स की वैल्यू एक यूनिट की वैल्यू आई है, लेकिन लेंथ ब्रेड्थ और हाइट में रेशियो कितना है, लेंथ ब्रेड्थ और हाइट का रेशियो हमारे पास था वन रेशियो टू रेशियो थ्री, तो एक यूनिट की वैल्यू आ चुकी है हमारे पास फाइव रूट टू, वो एक यूनिट की वैल्यू थी, तो लेंथ की वैल्यू तो होगी फाइव रूट टू, ब्रेड्थ कितनी है टू, टू की मल्टीप्लाई फाइव रूट टू से करेंगे तो कितना आ जाएगा टेन रूट टू, ठीक है। और एच की वैल्यू फाइव रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री की मल्टीप्लाई फाइव रूट टू से करेंगे तो कितना आ जाएगा फिफ्टीन रूट टू, यहाँ तक हो गया। उसके बाद निकालना क्या है वॉल्यूम, वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है L B H, length into length into breadth into height, तो इन सब की मल्टीप्लाई करेंगे जब हम, कितना आ जाएगा length into breadth into height करेंगे, ये एल बी एच इनकी मल्टीप्लाई करिए, फिफ्टीन की फाइव से करेंगे तो कितना हो जाएगा सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव की टेन से करेंगे तो कितना हो जाएगा सेवन फिफ्टी, सेवन फिफ्टी, और टू और रूट टू और रूट टू की मल्टीप्लाई करेंगे तो टू हो जाएगा, सेवन फिफ्टी की मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो फिफ्टीन हंड्रेड मिल गया, और एक ये रूट टू रह गया तो रूट टू यहाँ आ गया, तो fifteen hundred root two centimetre cube हमारा राइट आंसर हो गया। ऑप्शन नंबर फोर यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। क्लियर हो गया होगा आप सभी को। तो इन क्वेश्चंस को अच्छे से करिए, इससे हमें अंदाज़ा हो जाता है कि किस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, हमें किस तरह से तैयारी करनी है, कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चन डायरेक्ट पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है। सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन किस तरह से हम सॉल्व करेंगे, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो सबसे पहले प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को सभी जितने भी लोग देख रहे हैं लाइक करिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन का मुझे आंसर आप सभी साथ में सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में दीजिए, मैं यहाँ सॉल्व कर रही हूँ, ठीक है। आपका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए। तो देखिए सिक्सटीन ये वाला जो क्वेश्चन है इसको देख लेते हैं हम। एक चीज़ यहाँ पर आप ध्यान रख के चलें, मान लीजिए कहीं पर x गिवन है, आपको x की पावर माइनस वन गिवन है, तो ये किसके इक्वल होता है, वन अपॉन एक्स के इक्वल होता है। इस चीज़ का हम यूज़ करेंगे इस क्वेश्चन में, ठीक है। अगर मान लीजिए जैसे आपको दे रखा हो फाइव बाई टू और उसकी पावर दे रखी है माइनस वन, तो इसको हम लिख सकते हैं टू बाई फाइव, ठीक है, पावर वन हो जाएगी, ठीक है, अपोजिट हो जाते हैं इस तरह से। तो देखिए अब क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे तो जब क्या दिया हुआ है यहाँ क्वेश्चन के अंदर देख लेते हैं। हाँ जी, तो देखिए एट्टी वन बाई सिक्सटीन की power minus three by four है, ठीक है। अब हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम किस तरह से सॉल्व करेंगे ये आप देखिएगा। एट्टी वन बाई सिक्सटीन है तो इसकी power minus three by four है। मैंने आपको क्या बोला, अपोजिट करेंगे तो माइनस जो है चेंज हो जाएगा प्लस में, तो हम एट्टी वन बाई सिक्सटीन को लिख लेते हैं सिक्सटीन बाई एट्टी वन और पावर माइनस से हट के क्या हो जाएगी, प्लस में हो जाएगी, थ्री बाई फोर हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, ट्वेंटी फाइव बाई नाइन को भी इसी तरह से लिख लेंगे, इसको हम लिख लेंगे नाइन बाई ट्वेंटी फाइव, इसकी पावर माइनस में थी तो ये भी क्या हो जाएगी, प्लस में हो जाएगी, थ्री बाई टू। इसके बाद क्या है, डिवाइड फाइव बाई टू की पावर माइनस थ्री है तो इसको भी हम क्या लिख लेंगे, टू बाई फाइव कर देंगे ताकि पावर हमारी प्लस में हो जाएगी, पावर होगी थ्री। यहाँ तक आ गया आपको समझ। इसके बाद देखिए हमें क्या करना है, इसके बाद हम सॉल्व करने के लिए देखिए क्या करेंगे, यहाँ तक आप नोट कीजिए, इसको मैं रफ कर रही हूँ और फिर इसके बाद जो है इसको आगे सॉल्व करूँगी, ठीक है। तो देखिए सिक्सटीन बाई एटी वन तक हमने लिख लिया था, उसकी पावर थ्री बाई फोर थी। अब sixteen by eighty one, sixteen by eighty one था ना, तो सिक्सटीन बाई एटी वन को हम क्या लिख सकते हैं, टू बाई थ्री की पावर फोर लिख सकते हैं, और इसकी पावर क्या थी, थ्री बाई फोर। आप पहले वाला नोट कर लीजिएगा दोबारा से वीडियो को बैक करके। तो देखिए इसको किस तरह से हम सॉल्व करेंगे, सिक्सटीन बाई एटी वन की पावर थ्री बाई फोर थी, उसको मैंने लिख लिया थ्री टू बाई थ्री, उसकी पावर फोर और उसकी पावर कितनी थी, थ्री बाई फोर ये थी, ठीक है। और उसके बाद क्या था, नाइन बाई ट्वेंटी फाइव की पावर थ्री बाई टू थी, ठीक है। तो मैंने लिख लिया नाइन बाई ट्वेंटी फाइव को three by five, three by five का स्क्वायर और उसकी पावर कितनी थी, थ्री बाई टू, वो मल्टीप्लाई में आ गई यहाँ, ठीक है। उसके बाद था डिवाइड में टू बाई फाइव की पावर थ्री, ठीक है। डिवाइड में क्या था इसके, टू अपॉन फाइव, इसकी पावर थ्री, इसको हमने ऐसे का ऐसे रहने दिया, यहाँ तक कर लिया। इसके बाद देखिए फोर से फोर कट हो गया, यहाँ टू से टू कट हो गया, ठीक है, यहाँ तक हो गया। उसके बाद हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ से टू बाय थ्री की टू बाय थ्री का क्यूब हो गया ये, ठीक है। यहाँ से हो गया थ्री बाय फाइव का क्यूब, और ये डिवाइड में क्या है, टू बाय फाइव का क्यूब। ये डिवाइड में जो है इसको अगर हम मल्टीप्लाई में करेंगे तो क्या हो जाएगा, फाइव बाय टू का क्यूब हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, देखिए किस तरह से क्या मिल गया हमें, यहाँ से हो जाएगा two cube upon three cube, यहाँ तक हो गया था, मल्टीप्लाई थ्री का क्यूब अपॉन फाइव का क्यूब, ठीक है। मल्टीप्लाई जो डिवाइड में था ना टू बाय फाइव का क्यूब, उसको हमने लिख लिया फाइव बाय टू का क्यूब, क्योंकि वो डिवाइड में था हमने मल्टीप्लाई में कर दिया। अब कट कर दीजिए जो कट होता है, ये सब कट हो जाएंगे, इससे ये कट हो गया, इससे ये कट हो गया, तो हमें क्या मिल जाएगा वन, वन आंसर मिल गया, तो ऑप्शन नंबर टू हमारा यहाँ से राइट आंसर हो गया, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, LCM of two numbers is 340 times their HCF, यानी कि एलसीएम जो है, एलसीएम 340 टाइम्स है एचसीएफ के। एलसीएम जो है, एलसीएम और एचसीएफ कितना है, मान लीजिए अगर एचसीएफ 1 है तो एलसीएम उसका 340 टाइम्स है। उसके बाद क्या कह रहा है, if HCF is 26, HCF हमें दे दिया 26, तो एलसीएम क्या हो जाएगा इसका 26 टाइम, तो 26 से मल्टीप्लाई कर देंगे 340। अब यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई नहीं करने बैठ जाना है, पूरा कंप्लीट आप मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, सिर्फ इस तरह से लिख देंगे 26 इंटू 340। तो कहीं आप पूरा मल्टीप्लाई करने लग जाएँ तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, उसकी ज़रूरत हमें यहाँ पर नहीं है। उसके बाद देखिए क्या दिया हुआ है, and one of the number is 442 then the other number. यहाँ पर आपको एक नंबर दे रखे हैं 442 और आपको दूसरा नंबर फाइंड आउट करना है। मान लीजिए एक नंबर एक्स इंटू वाई, ठीक है, एक्स और वाई दो नंबर हैं, तो आपको पता होगा एक्स और वाई दो नंबर्स का जो प्रोडक्ट होता है वो उनके एलसीएम इंटू एचसीएफ के इक्वल होता है, एलसीएम और एचसीएफ के प्रोडक्ट के इक्वल होता है, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे पास एलसीएम कितना है, 26 इंटू में 340, 26 इंटू थ्री फोर्टी है, और एचसीएफ कितना है, 26 है, यहाँ तक हो गया। और एक्स की वैल्यू यानी कि एक नंबर हमारे पास कितना है 442, और उसके बाद दूसरा नंबर हमें नहीं पता वाई, और वही हमें फाइंड आउट करना है। तो इसको सॉल्व कर लीजिए, किस तरह से सॉल्व होगा, देखिए किसके ऊपर कट हो जाएगा ये। देखिए 13 पे कट कर लीजिए, 13 को 13 पे अगर हम कट करते हैं इसको यहाँ आ जाएगा 2, तो यहाँ इसको 13 से कट कीजिए क्या आएगा, ये हो जाएगा 3, और यहाँ पर क्या रह गया 4, ठीक है, ये कट हो गया। उसके बाद कर लीजिए यहाँ से 2 से कट करेंगे, यहाँ 17 आ गया, 17 से यहाँ कट कीजिए तो कितना आ जाएगा, 17 टू जो थर्टी फोर ट्वेंटी, तो 26 और 20 की मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना मिल जाएगा, 26 और 20 की मल्टीप्लाई से हमें मिल जाएगा 52, यानी कि 520, 520 मिल जाएगा। तो y की वैल्यू कितनी आ गई, 520, तो 520 यानी कि ऑप्शन नंबर 3 हमारा यहाँ से राइट आंसर हो गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, देखिए next question, 2 years ago Ritu was 3 times as old as her daughter and 2 year hence twice her age will be equal to 5 times that of her daughter. What is the sum of present age of Ritu and her daughter? हमें निकालना क्या है, सम निकालना है प्रेजेंट एज का रितु का और उसकी डॉटर का। लेकिन हमें दिया क्या है, 2 इयर्स एगो, 2 साल पहले रितु और उसकी जो डॉटर है, रितु जो है 3 टाइम्स थी उसकी डॉटर की एज के, कब, 2 साल पहले, 2 साल पहले की बात हमें गिवन है। रितु और उसकी डॉटर 2 साल पहले क्या थी, 2 साल पहले यानी कि 2 इयर्स का यहाँ पर गैप चल रहा है, 2 इयर्स का। जो रितु थी उसने क्या बोला, ट्वाइस, सॉरी दोबारा देखते हैं, Ritu was 3 times as old as her daughter. Ritu जो थी 3 टाइम्स थी, 3 टाइम्स उसकी डॉटर से, यानी कि वन, थ्री रेशो वन हो गया। उसके बाद क्या दिया गया है, Twice her age will be equal to five times that of her daughter, यानी कि ट्वाइस हर एज, किसका ट्वाइस हो गया, डॉटर की एज का तो ट्वाइस हो गया, और इक्वल हो जाता है वो किसके, फाइव टाइम्स के, यानी कि जो रीटा रितु की एज है वो फाइव टाइम्स हो जाती है उसकी डॉटर की एज है। ये हो गया फाइव रेशो टू। कब होता है ये, टू ईयर हैंस, मतलब दो साल के बाद, और इसके दो साल के बाद, तो ये दो और दो कितना हो गया, चार साल का गैप है ये, चार साल का, ठीक है। अब देखिए यहाँ कितने का गैप आ रहा है, फाइव और टू में थ्री का, और यहाँ थ्री और टू में कितने का गैप है, यहाँ थ्री और टू, थ्री सॉरी थ्री और वन, थ्री और वन के अंदर यहाँ कितने का गैप है, टू का गैप है, ठीक है। थ्री और वन में टू का गैप है, लेकिन ये गैप क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। इस गैप को सेम बनाने के लिए हम क्या करेंगे, जहाँ टू है ना उसको तो थ्री से मल्टीप्लाई करवा देंगे और यहाँ टू से मल्टीप्लाई करवा देंगे, यानी कि इसको थ्री से और इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं रितु और यहाँ उसकी डॉटर, रितु के लिए आर यूज़ किया मैंने, डॉटर के लिए डी यूज़ किया है। तो यहाँ हम थ्री से मल्टीप्लाई करा रहे हैं थ्री रेशो वन को, तो क्या मिल गया हमें नाइन रेशो थ्री, ठीक है। और यहाँ टू से किया फाइव रेशो टू को टू से मल्टीप्लाई किया तो क्या मिल जाएगा टेन रेशो फोर। अब देखिए दोनों के अंदर इक्वल हो गया ना, यहाँ सिक्स का डिफरेंस हो गया और यहाँ भी सिक्स का डिफरेंस हो गया, लेकिन यहाँ पर कितने का डिफरेंस चल रहा था, यहाँ पर डिफरेंस चल रहा था फोर इयर्स का, ठीक है। यहाँ पर कितने का डिफरेंस चल रहा था, फोर इयर्स का डिफरेंस, लेकिन ये तो यहाँ चल रहा था, लेकिन हमारा कितना है नाइन और टेन में और थ्री और वन में एक साल का डिफरेंस है, तो यानी कि एक साल की वैल्यू कितने की इक्वल होगी, एक की वैल्यू फोर इयर्स के इक्वल है, एक की वैल्यू कितने की इक्वल है, फोर इयर्स के। तो नाइन और थ्री की निकालें तो नाइन इंटू फोर करना पड़ेगा और थ्री इंटू फोर करना पड़ेगा। नाइन इंटू फोर करेंगे तो क्या मिल जाएगा, नाइन इंटू फोर करेंगे तो कितना मिल जाएगा थर्टी सिक्स, और three into three into four करेंगे तो क्या मिल जाएगा ट्वेल्व, ये मिल गया, ठीक है, ये मिल गया हमें। लेकिन ये तो क्या है, ये तो क्या है दो साल पहले की, लेकिन हमें क्या चाहिए प्रेजेंट, प्रेजेंट में पहुंचने के लिए दो दो साल दोनों में प्लस करने पड़ेंगे। थर्टी सिक्स में दो साल ऐड करेंगे तो कितना मिल जाएगा हमें थर्टी एट, और ट्वेल्व में दो साल ऐड करेंगे तो कितना मिल जाएगा फोर्टीन, थर्टी एट और फोर्टीन मिल जाएंगे हमें, ठीक है। थर्टी एट प्लस फोर्टीन, क्योंकि हमें इन दोनों का सम निकालना है, इन दोनों का सम कीजिए कितना हो जाएगा थर्टी एट और टेन फोर्टी एट, फोर्टी एट और फोर कितना हो जाएगा फिफ्टी टू, फिफ्टी टू हमारे क्या आ जाएगा यहाँ से राइट आंसर हो गया, ठीक है। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। The measure of an angle for which the measure of the supplement is four times the measure of the complement. हमें क्या निकालना है इस तरह से, दोबारा से देखिए, the measure of an angle for which the measure of supplement का जो मेजर है वो फोर टाइम्स है मेजर ऑफ कॉम्प्लीमेंट के। अब देखिए सप्लीमेंट का अगर एक एंगल, सप्लीमेंट के एंगल्स का सम कितना होता है वन एटी, और कॉम्प्लीमेंट के एंगल्स का सम होता है नाइन्टी, ठीक है। तो सप्लीमेंट का एक एंगल अगर एक्स है तो दूसरा एंगल कितना हो जाएगा, दूसरा एंगल यहाँ से हो जाएगा वन एटी माइनस एक्स, ठीक है। और उसके बाद कॉम्प्लीमेंट का एक एंगल एक्स है तो दूसरा क्या हो जाएगा नाइन्टी माइनस एक्स, ये हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये बोला है फोर टाइम्स है, ठीक है, जो कॉम्प्ली सप्लीमेंट वाला है वो कॉम्प्लीमेंट वाले के फोर टाइम्स है, इस तरह से बन जाएगी इक्वेशन। इसको हम सॉल्व करें तो हमें निकालना क्या है, निकालना है हमें the complement is, complement वाला एंगल बताना कितना है, राइट। तो चलिए इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ से वन एट्टी माइनस एक्स है ना, इसको तो ऐसे का ऐसे ही रहेगा वन एट्टी माइनस एक्स, तो फोर की मल्टीप्लाई नाइन्टी से करेंगे थ्री सिक्सटी हो जाएगा, माइनस का फोर एक्स हो गया, ठीक है। उसके बाद करेंगे इसको सॉल्व, थ्री सिक्सटी में से वन एट्टी इधर जाएगा तो माइनस हो गया, वन एट्टी रह गया, और फोर एक्स यहाँ आके प्लस का हो जाएगा, फोर एक्स में से एक्स गया थ्री एक्स हो गया, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू हमें कितनी मिल गई, सिक्सटी डिग्री, ठीक है, एक्स की वैल्यू सिक्सटी डिग्री, ठीक है। और हमें निकालना क्या था, कॉम्प्लीमेंट वाला एंगल, कॉम्प्लीमेंट वाला एंगल यानी कि एक्स की वैल्यू निकालनी है, एक एंगल हमने एक्स माना था ना, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्सटी डिग्री, तो सिक्सटी डिग्री कहाँ है, ऑप्शन नंबर फोर में, ठीक है। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर फोर हमारा सिक्सटी डिग्री राइट आंसर हो जाएगा। आपको ये ध्यान रखना है बस कि कॉम्प्लीमेंट के जो एंगल्स हैं, कॉम्प्लीमेंट के जो हैं उसका तो सम होगा नाइन्टी डिग्री और सप्लीमेंट के एंगल का सम होता है वन एट्टी डिग्री। एक एंगल एक्स है तो दूसरा क्या हो जाएगा नाइन्टी डिग्री माइनस एक्स और यहाँ हो जाएगा one eighty degree minus x, ठीक है। फिर जैसे क्वेश्चन में बोला हो उसी अकॉर्डिंग आप सॉल्व करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the ratio between the curved surface area and total surface area of a right circular cylinder is two ratio three. अगर आपको अच्छे से विजिबल नहीं है तो मैं बोल रही हूँ, क्लियर हो जाएगा आपको क्या स्टेटमेंट गिवन है। The ratio between the curved surface area and the total surface area of a right circular cylinder is two ratio three. What is the ratio of radius and height of the cylinder? हमें रेशियो किसका निकालना है, रेडियस का और हाइट का, ये रेशियो निकालना है। तो सबसे पहली बात क्या होगी यहाँ पर कि जो रेशियो है कर्व्ड सरफेस एरिया का और टोटल सरफेस एरिया का, कर्व्ड सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, सिलेंडर के कर्व्ड सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होगा, two pi R H, two pi R H. और टोटल सरफेस एरिया का क्या हो जाएगा, टू पाई आर इंटू में क्या हो जाएगा, आर प्लस एच, ये फॉर्मूला हो गया। और इसके बाद हमें इनका रेशियो कितना गिवन है, two ratio three, two by three लिख लिया। अब यहाँ से देखिए टू पाई आर से तो टू पाई आर कैंसिल हो गया, तो क्या बच गया, H upon H upon R plus H, और यहाँ से किसके इक्वल हो गए, टू बाई थ्री के। तो अब हम इनकी क्या कर देंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ से थ्री एच, इनकी मल्टीप्लाई की क्या आ जाएगा थ्री एच, और इन दोनों की करेंगे तो क्या आ जाएगा equal to two R plus में टू एच, ये आ गया। तो देखिए थ्री आर में से टू आर माइनस करेंगे, यहाँ पर टू आर जहाँ जाके, सॉरी टू एच में से थ्री एच में से टू एच माइनस करेंगे तो टू एच यहाँ जाके माइनस का हो जाएगा, तो यहाँ आ गया एच इक्वल टू क्या रह गया two R, H equal to two R रह गया। इसके बाद क्या हो जाएगा एच अपॉन आर देखें तो कितना मिल जाएगा two upon one, H by R अपना कितना आ गया टू बाई वन। इसको हम यहाँ लिख लेते हैं कि हमारे पास जो है एच बाई आर आ गया टू बाई वन, और हमें निकालना क्या है आर बाई एच लिखना हो तो क्या लिखेंगे one ratio two, one ratio two, one ratio two आ गया। तो हमें यही निकालना था radius, what is the ratio of radius and height, radius और हाइट का रेशियो कितना आ गया वन रेशियो टू, तो वन रेशियो टू अपना ऑप्शन नंबर वन है, तो ऑप्शन नंबर वन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ओके, तो चलिए ये थे हमारे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। नेक्स्ट क्वेश्चंस को जो है हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, ठीक है। तो इसी के साथ हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। This side Yashika signing off. Take a very good care of yourself. Thank you so much. Bye bye.